Welcome to I S P C ZONE. मैं हूं सोनू कुमार, आपके लिए लेकर के आया हूं अड़सठवीं bpsc से संबंधित महत्वपूर्ण टेस्ट सीरीज। दोस्तों, आज हम लोग टेस्ट नंबर चौदह को सॉल्व करेंगे। हम लोग ने ऑलरेडी तेरह टेस्ट को बना लिया है। आपने अभी तक उस वीडियो को नहीं देखा है तो आप प्लीज़ उसे देख लें, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है। 68th bpsc के लिए हमारे चैनल पे आपको बहुत सारे वीडियो देखने को मिल मिल जाएगा, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है, तो आप एक बार उसे प्लीज़ विजिट कर लीजिए। चलिए हम लोग बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। यदि वीडियो पसंद आ जाए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि मुझे मोटिवेशन मिलता रहे। तो चलिए बिना देरी के हुए हम लोग आज edu teria का टेस्ट नंबर फाइव सॉल्व करते हैं। आज का पहला प्रश्न है, महमूद गजनवी के भारत आक्रमण का मुख्य उद्देश्य क्या था? तो आपको बता दें, महमूद गजनवी के भारत आक्रमण का मुख्य उद्देश्य लूटपाट एवं धन की प्राप्ति मात्र था। तो इस प्रकार इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है, अत्यंत सुरीले अंदाज में कुरान पढ़ने के कारण निम्न में से कौन सा शासक कुरान खां के नाम से प्रसिद्ध हुआ? तो आपको बता दें कि कुतुबुद्दीन ऐबक को अत्यंत सुरीले अंदाज में कुरान पढ़ने के कारण कुरान खां कहा जाता था, इसलिए इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी। अगला प्रश्न है, दक्षिण भारत के प्रशासन में पोलीगार थे। तो इसका सही उत्तर की बात करें तो दक्षिण भारत के प्रशासन में पोलीगारों का स्थान वही था जो स्थान उत्तर भारत में सामंतों का था। यह सोलहवीं से अठारहवीं शताब्दी के मध्य दक्षिण भारत में क्षेत्रीय प्रशासकों एवं सैन्य यंत्रों का एक वर्ग था, इसलिए इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, क्षेत्रीय प्रशासन एवं सैन्य यंत्रक। अगला प्रश्न है, हुमायूं द्वारा लड़े गए निम्नलिखित प्रमुख युद्धों को कालक्रम के अनुसार बढ़ते क्रम में व्यवस्थित करें। तो बता दें आपको कि देवरा का जो युद्ध हुआ था ये पंद्रह सौ बत्तीस ईस्वी में हुआ था, और यदि हम बात करें चौसा का युद्ध का तो चौसा का युद्ध हुआ था पंद्रह सौ उनतालीस ईस्वी में। यदि हम कन्नौज के युद्ध की बात करें तो यह पंद्रह सौ चालीस ईस्वी में हुआ था, और यह यदि हम सरहिंद युद्ध की बात करें तो यह पंद्रह सौ पचपन ईस्वी में हुआ था। तो इस प्रकार इसका सही उत्तर हो जाएगा दो एक दो एक तीन और चार, यानी ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है, अकबर का दीन ए इलाही धर्म एकेश्वरवाद पर आधारित था, अकबर ने इसकी शुरुआत कब की थी? तो आपको बता दें कि दीन ए इलाही धर्म का जो शुरुआत है अकबर ने पंद्रह सौ बिरासी ईस्वी में किया था, पंद्रह सौ बिरासी ईस्वी में किया था। इस प्रकार इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ई, उपर्युक्त में से कोई नहीं। अगला प्रश्न है, जूनागढ़ अभिलेख में निम्न में से किस शासक के संदर्भ में विवरण मिलता है? तो जूनागढ़ अभिलेख में रुद्रदामन, स्कंदगुप्त, चंद्रगुप्त मौर्य, अशोक, यानी सारे जो शासक यहाँ पे हैं, ये सारे का वर्णन जूनागढ़ अभिलेख में मिलता है। और आपको बता दें कि सुदर्शन जो झील है, सुदर्शन जो सुदर्शन झील जो था उसका निर्माण चंद्रगुप्त मौर्य ने कराया है, इसका भी वर्णन यही जूनागढ़ अभिलेख में मिलता है। तो इस प्रकार इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ई। अगला प्रश्न है, देवी चंद्रगुप्तम किसकी प्रसिद्ध रचना है? तो देवी चंद्रगुप्तम जो है विशाख दत्त की प्रसिद्ध रचना है। इसमें रामगुप्त एवं चंद्रगुप्त के बारे में वर्णन किया गया है। इस प्रकार इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस स्तूप का संबंध बुद्ध के जीवन की किसी घटना से नहीं रहा है? तो दिए गए विकल्पों में सांची का स्तूप एकमात्र ऐसा बौद्ध स्तूप है जिसका संबंध बुद्ध के जीवन काल के किसी घटना से नहीं रहा है। तो इस प्रकार इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी। अगला प्रश्न है, हड़प्पा सभ्यता का महत्वपूर्ण स्थल सुतका गेंडोर किस नदी के किनारे स्थित था? तो हम आपको बता दें कि सुतका गेंडोर जो था यह दाशक नदी के किनारे अवस्थित था और दाइमाबाद जो था वो प्रवरा नदी के किनारे था, मांडा चिनाब नदी के किनारे था और चहुंद्रो सिंधु नदी के किनारे था। तो हमसे पूछ रहा है सुतका गेंडोर किस नदी के किनारे था, तो वह दाशक नदी के किनारे था। इस प्रकार इसका सही उत्तर ऑप्शन डी होगा। अगला प्रश्न है, सिंधु घाटी सभ्यता एवं वैदिक सभ्यता में अंतर का आधार नहीं है। तो बता दें आपको कि सिंधु घाटी सभ्यता एक विकसित नगरीय सभ्यता थी, जबकि वैदिक सभ्यता एक ग्रामीण सभ्यता थी। सिंधु घाटी के निवासियों को लोहे की जानकारी नहीं थी, जबकि उत्तर वैदिक काल में वैदिक सभ्यता के निवासियों को लोहे की जानकारी हो चुकी थी। सिंधु घाटी सभ्यता के निवासी लेखन कला से परिचित थे तथा इनकी एक विशिष्ट लिपि भी थी। तो इस प्रकार इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ई। अगला प्रश्न है, बिहार में असहयोग आंदोलन के दौरान किसने सदाकत आश्रम की स्थापना की थी? तो आपको बता दें कि मजहरुल हक ने असहयोग आंदोलन के दौरान दीघा पटना में सदाकत आश्रम की स्थापना की थी, इसलिए इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है, सितंबर 1928 में हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन आर्मी की बैठक में बिहार के किस क्रांतिकारी ने भाग लिया था? तो सितंबर 1928 में फिरोज शाह कोटला में चंद्रशेखर आज़ाद के नेतृत्व में हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना हुई। इसमें बिहार के फणीश्वरनाथ घोष जो थे भाग लिए थे। अगला प्रश्न है, नमक सत्याग्रह के दौरान चर्चित स्थल नखास पिंड निम्न में से किस राज्य में स्थित है? तो नमक सत्याग्रह के दौरान चर्चित स्थल जो नखास पिंड का संबंध पटना बिहार से है, तो इसलिए इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? तो आपको बता दें कि बंदी जीवन सचिंद्रनाथ सन्याल जो हैं यह सत्य है, और इसके बाद इंडियन स्ट्रगल सुभाष चंद्र बोस यह भी सत्य है, इंडिया डिवाइडेड राजेंद्र प्रसाद यह भी सत्य है, annihilation of caste annihilation of caste B R Ambedkar यह भी सत्य है। इस प्रकार इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ई। अगला प्रश्न है, भारत के स्वतंत्रता संग्राम से संबंधित निम्नलिखित घटनाओं में सबसे अंत में कौन सी घटना घटित हुई थी? तो यदि हम भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अमृतसर अधिवेशन की बात करें तो यह हुआ था दो दिसंबर दो दिसंबर उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी को, याद रखिएगा उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी को। यदि हम रॉलेट एक्ट की बात करें तो यह उन्नीस मार्च को हुआ था, उन्नीस मार्च को हुआ था। और जालियांवाला बाग हत्याकांड यह तेरह अप्रैल को हुआ था।
तेरह अप्रैल को हुआ था और रॉलेट एक्ट सत्याग्रह जो था यह छः अप्रैल को हुआ था। तो यदि हम सबसे पहले सबसे अंत की बात करें तो यह हुआ था दो दिसंबर उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी को, जो कि था भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अमृतसर अधिवेशन। इस प्रकार इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है, किस गवर्नर जनरल के कार्यकाल में कोलकाता में एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना हुई थी? तो एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना वॉरेन हेस्टिंग्स के कार्यकाल में सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में, कब? सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में बंगाल में विलियम जोन्स के द्वारा किया गया था। तो इस प्रकार इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, वॉरेन हेस्टिंग्स। अगला प्रश्न है, भारत में कर्जन के प्रशासन की तुलना औरंगजेब से किसने की थी? तो आपको बता दें कि नरमपंथी विचारधारा के नेता गोपाल कृष्ण गोखले ने लॉर्ड कर्जन की नीतियों के कारण उसके प्रशासन की तुलना औरंगजेब से की थी। तो इस प्रकार इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, गोपाल कृष्ण गोखले। अगला प्रश्न है, रंपाओ के विद्रोह का नेतृत्व निम्न में से किसने किया था? तो रंपाओ का विद्रोह जो है यह अठारह सौ उन्यासी से उन्नीस सौ बाईस के बीच आंध्र प्रदेश में हुआ था। इसका नेतृत्व की यदि हम बात करें तो वह किए थे सीताराम राजू। इस प्रकार इसका सही उत्तर ऑप्शन बी होगा। सर्वप्रथम किस गवर्नर जनरल ने प्रेस पर सेंसरशिप लागू किया था? सर्वप्रथम किस गवर्नर जनरल ने प्रेस पर सेंसरशिप लागू किया था? तो आपको बता दें कि सर्वप्रथम जो है लॉर्ड वेलेजली ने लागू किया था। उसने सत्रह सौ निन्यानवे में समाचार पत्रों पर सेंसरशिप नियम जो है लागू कर दिया था। इस प्रकार इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, लॉर्ड वेलेजली। अगला प्रश्न है, किस गवर्नर किस वर्ष बाल गंगाधर तिलक को पत्रकारिता के लिए पहली बार सजा मिली थी? तो आपको बता दें कि बाल गंगाधर तिलक को अठारह सौ बेरासी ईस्वी में कोल्हापुर के महाराजा के प्रति अंग्रेजों के व्यवहार की निंदा करने के कारण चार चार माह की सजा हुई थी। तो इसलिए इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है, साधारण ब्रह्म समाज की स्थापना किसने की थी? साधारण ब्रह्म समाज की स्थापना की को किसने की थी? साधारण ब्रह्म समाज की स्थापना अठारह सौ अंठानवे में, कब? सॉरी माफ कीजिएगा, अठारह सौ अठहत्तर ईस्वी में आनंद मोहन बोस एवं शिवनाथ शिवनाथ शास्त्री ने किया था। इस प्रकार इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ई, उपर्युक्त में से एक से अधिक। अगला प्रश्न है, नेटिव मैरिज एक्ट के द्वारा लड़कियों एवं लड़कों के विवाह की न्यूनतम आयु क्रमशः 18 वर्ष और 14 वर्ष निर्धारित की गई थी। यह एक्ट किस वर्ष पारित हुआ था? तो आपको बता दें कि नेटिव मैरिज एक्ट जो है अठारह सौ बहत्तर में लॉर्ड नॉर्थब्रुक के समय में पारित हुआ। इस एक्ट के द्वारा लड़कियों एवं लड़कों के विवाह की न्यूनतम आयु क्रमशः चौदह वर्ष एवं अठारह वर्ष निर्धारित की गई। इस प्रकार इसका सही उत्तर हो जाएगा अठारह सौ बहत्तर ईस्वी, जो कि ऑप्शन में नहीं दिया हुआ है, तो इसलिए इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ई। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस रचना के माध्यम से राजा राम मोहन राय ने सती प्रथा का विरोध किया था? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, संवाद कौमुदी के माध्यम से। अगला प्रश्न है, निम्न में से कांग्रेस के किस अधिवेशन में राष्ट्रीय आर्थिक कार्यक्रम एवं मौलिक अधिकार संबंधी प्रस्ताव पारित किए गए थे? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, कराची अधिवेशन 1931 में। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सुभाष चंद्र बोस के राजनीतिक गुरु थे? सुभाष चंद्र बोस के राजनीतिक गुरु कौन थे? इसका सही उत्तर हो जाएगा option C, C R Das, जिनको चितरंजन दास भी कहा जाता है। अगला प्रश्न है, 19वीं शताब्दी में भारत पर अंग्रेजी शासन का परिणाम आर्थिक तौर पर निम्नलिखित में से क्या था? इसका सही उत्तर हो जाएगा भारतीय कृषि का वाणिज्यीकरण। अगला प्रश्न है, मुसलमानों के लिए पृथक राष्ट्र का प्रस्ताव सबसे पहले किसके द्वारा रखा गया था? इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ई, क्योंकि मुस्लिम लीग के इलाहाबाद अधिवेशन में सर्वप्रथम मोहम्मद इकबाल ने एक पृथक मुस्लिम राज्य का प्रस्ताव रखा था। इस प्रकार इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ई। अगला प्रश्न है, अखिल भारतीय राज्य जन कॉन्फ्रेंस यानी all India state people's conference का आयोजन कब किया गया था? इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, वर्ष उन्नीस सौ सत्ताईस ईस्वी में। अगला प्रश्न है, अखिल भारतीय मुस्लिम लीग के किस अधिवेशन में बकरीद के अवसर पर गोवध निषिद्ध का प्रस्ताव पारित किया गया था? इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, वर्ष उन्नीस सौ उन्नीस में अमृतसर में। अगला प्रश्न है, डिस्कवरी ऑफ इंडिया नामक पुस्तक की रचना जवाहरलाल नेहरू ने किस जेल में की थी? इसका सही उत्तर हो जाएगा option A, Ahmednagar port jail में। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसके द्वारा मराठी पत्रिका बहिष्कृत भारत प्रकाशित की गई थी? इसका सही उत्तर हो जाएगा option B, B R Ambedkar के द्वारा। अगला प्रश्न है, महात्मा गांधी द्वारा भारत में पहला आमरण अनशन प्रारंभ किया गया था, तो कब किया गया था? इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, सांप्रदायिक निर्णय के बाद। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस विषय पर मतभेद होने के कारण द्वितीय गोलमेज सम्मेलन असफल रहा था? इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व के विरोध में। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित क्रांतिकारियों में से कौन काकोरी ट्रेन डकैती कांड से संबंधित नहीं थे? तो आपको बता दें, काकोरी ट्रेन डकैती कांड जो है यह 9 अगस्त 1925 ईस्वी को घटित हुआ था। काकोरी उत्तर प्रदेश में है। इसका, इसको अंजाम दिया था हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन से जुड़े क्रांतिकारी राम प्रसाद बिस्मिल, रोशन सिंह और अशफाक उल्ला खां। तो इस प्रकार इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, सुखदेव सिंह उसमें शामिल नहीं थे। अगला प्रश्न है, वर्ष 1912 में कांग्रेस का 27वां अधिवेशन बांकीपुर में आयोजित किया गया, इसके अध्यक्ष कौन थे? तो आपको बता दें, वर्ष 1912 में कांग्रेस का 27वां अधिवेशन बांकीपुर पटना में आयोजित किया गया था। इसके अध्यक्ष की बात करें तो रंगनाथ सिंह माधोलकर थे, जिनको आर एन माधोलकर भी कहा जाता था। तो इस प्रकार इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ई, उपर्युक्त में से कोई नहीं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसने ओदंतपुरी विहार का निर्माण करवाया था? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, गोपाल ने।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस अधिवेशन में भारतीय ईसाइयों तथा आंग्ल भारतीयों के प्रतिनिधित्व के लिए पृथक निर्वाचन मंडल बनाए जाने का प्रस्ताव पारित किया गया था? इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस के तहत। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी महत्वपूर्ण विशेषता संघीय सरकार की है? तो संविधान की सर्वोच्चता यह संघीय सरकार की विशेषता है। दो या दो से अधिक स्तरों वाली सरकार यह भी संघीय सरकार की विशेषता है। स्वतंत्र न्यायपालिका यह भी संघीय सरकार की विशेषता है। आपातकालीन उपप्रबंध यह संघीय सरकार की विशेषता नहीं है। इस प्रकार इसका सही उत्तर हो जाएगा एक, दो और तीन ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है, भारत शासन अधिनियम 1935 में निम्नलिखित में से कौन सा प्रावधान शामिल नहीं था? तो अखिल भारतीय संघ की स्थापना यह 1935 के अधिनियम में शामिल था। प्रांतों में द्वैध शासन की समाप्ति यह भी उसमें शामिल था। केंद्र में द्वैध शासन प्रणाली का आरंभ यह भी उसमें शामिल था। दलित महिलाओं और मजदूरों के लिए निर्वाचन व्यवस्था की शुरुआत यह जो है 1935 के अधिनियम से शुरू होता है। इस प्रकार इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ई, उपर्युक्त में से एक से अधिक। अगला प्रश्न है, वर्तमान में भारत में कितने राज्य एवं संघ राज्य क्षेत्र हैं? तो आपको बता दें कि अभी वर्तमान में 28 राज्य एवं 8 संघ राज्य क्षेत्र हैं। इस प्रकार इसका सही उत्तर ऑप्शन बी होगा। अगला प्रश्न है, प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता के अधिकार का वर्णन संविधान के किस अनुच्छेद में किया गया है? अनुच्छेद 20 की बात करें तो इसमें वर्णन किया गया है अपराधों के लिए दोष सिद्धि के संबंध में संरक्षण। और यदि हम अनुच्छेद 21 की बात करें तो इसमें प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता की बात की गई है। अनुच्छेद 22 की बात करें तो कुछ दशाओं में गिरफ्तारी और निषेध के संरक्षण से प्रावधान किए गए हैं। और अनुच्छेद 23 की बात करें तो मानव दुर्व्यापार व बलात्श्रम का उपबंध किया गया है। इस प्रकार इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान में वर्णित मूल अधिकारों का संरक्षण है, संरक्षक कौन होता है? तो यदि हम भारतीय संविधान में वर्णित मूल अधिकारों के संरक्षक की बात करें तो भारतीय संविधान के भाग तीन के अंतर्गत अनुच्छेद 12 से 35 तक मूल अधिकार वर्णित है। अगर कभी किसी व्यक्ति, संस्था या सरकार द्वारा किसी व्यक्ति के मूल अधिकारों का हनन किया जाता है तो सर्वोच्च न्यायालय अनुच्छेद 32 एवं उच्च न्यायालय उच्च न्यायालय अनुच्छेद 226 के तहत रिट जारी कर सकते हैं। अतः मूल अधिकारों का संरक्षक सर्वोच्च न्यायालय एवं उच्च न्यायालय दोनों होगा। इस प्रकार इसका सही उत्तर हो जाएगा हो जाएगा न्यायपालिका, यानी ऑप्शन ई उपर्युक्त में से कोई नहीं। अगला प्रश्न है, किस राज्य के लोक सेवा आयोग के कार्यों को निम्नलिखित में से किस एक के अनुमोदन से संघ लोक सेवा आयोग को सौंपा जा सकता है? तो संविधान के अनुच्छेद 315 के तहत राज्यपाल की सिफारिश पर राष्ट्रपति के अनुमोदन से किसी राज्य लोक सेवा आयोग के कार्यों को संघ लोक सेवा आयोग को सौंपा जा सकता है। इस प्रकार इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, भारत के राष्ट्रपति। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से नीति निर्देशक तत्वों के बारे में क्या असत्य है? संविधान के भाग चार के नीति निर्देशक तत्वों का वर्णन किया गया है, यह कथन सत्य है। आयरलैंड के संविधान से नीति निर्देशक तत्व की प्रेरणा ली गई है, यह भी कथन सत्य है। नीति निर्देशक तत्व न्यायालय में परिवर्तनीय नहीं है, यह भी कथन सत्य है। इसका मूल उद्देश्य राजनीतिक लोकतंत्र की स्थापना करना, यह गलत है। इसका जो मूल उद्देश्य होता है वो होता है राज्य को, राज्य में लोक कल्याणकारी राज्य की स्थापना करना। तो इस प्रकार इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी। अगला प्रश्न है, भारत के राष्ट्रपति के पास निम्नलिखित में से कौन सी वीटो शक्ति प्राप्त है? तो आपको बता दें, आंतरिक वीटो, पॉकेट वीटो, निलंबनकारी वीटो और विशेषित वीटो। इस प्रकार इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ई, उपर्युक्त में से एक से अधिक। अगला प्रश्न है, वर्तमान में राज्यसभा के कितने सदस्य केंद्र शासित प्रदेशों से चुनकर आते हैं? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, आठ। आठ जो है सदस्य केंद्र शासित प्रदेशों से चुनकर आते हैं। अगला प्रश्न है, बिहार में लोकसभा के लिए आवंटित सीटों में से कितना अनुसूचित जातियों के लिए आरक्षित है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, छः सीटें। अगला प्रश्न है, भारत के राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाने के लिए कम से कम कितने दिनों की पूर्व सूचना आवश्यक है? तो आपको बता दें कि इसका सही उत्तर हो जाएगा चौदह दिन। चौदह दिन पहले जो है राष्ट्रपति पर यदि महाभियोग चलाना है तो उसके पहले उनको पूर्व सूचना चौदह दिन पहले दिया जाएगा, तभी उन पर महाभियोग की कार्रवाई आगे शुरू की जाएगी। अगला प्रश्न, भारतीय निर्वाचक आयोग को सर्वप्रथम किस वर्ष बहुसदस्यीय निकाय बनाया गया? इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, वर्ष उन्नीस सौ सतासी में। अगला प्रश्न है, भारत के संविधान की किस अनुसूची में दल बदल संबंधी उपबंध है? इसका सही उत्तर हो जाएगा दसवीं अनुसूची में। दसवीं अनुसूची में दल बदल कानून से संबंधित प्रावधान किया गया है, इसलिए इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ई, उपर्युक्त में से कोई नहीं। अगला प्रश्न है, मुख्य चुनाव आयुक्त को पदच्युत किया जा सकता है। तो आपको बता दें कि मुख्य चुनाव आयुक्त को प्रत्येक सदन द्वारा अपनी कुल सदस्य संख्या के बहुमत तथा उपस्थित तथा मत देने वाले सदस्यों के कम से कम दो बटे तीन बहुमत द्वारा समर्थित समावेदन के उसी सत्र में राष्ट्रपति के समक्ष रखे जाने पर राष्ट्रपति के आदेश पर भी हटाया जा सकता है। इस प्रकार इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ई, उपर्युक्त में से एक से अधिक। अगला प्रश्न है, जनसंख्या नियंत्रण एवं परिवार नियोजन संविधान के सातवीं अनुसूची के किस सूची का विषय है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, समवर्ती सूची का। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा तापक्रम है जिस पर सेंटीग्रेड तथा फ़ारेनहाइट दोनों स्केल के मान समान होते हैं? तो वह है माइनस फोर्टी डिग्री। तो इसलिए इसका सही उत्तर हो जाएगा उपर्युक्त में से कोई नहीं, यानी ऑप्शन ई। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन, निम्न में से प्रकाश का रंग किसके द्वारा निर्धारित होता है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, प्रकाश का तरंगदैर्ध्य से। अगला प्रश्न है, एलाटॉक्सिन विषाक्त द्वारा मनुष्य के सामान्यतः कौन सा अंग प्रभावित होता है? इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, यकृत। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से हाइड्रोलिक ब्रेक के कार्य करने का सिद्धांत है। तो हाइड्रोलिक ब्रेक का कार्य करने का सिद्धांत कौन सा है? इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, पास्कल का नियम से संबंधित। अगला प्रश्न है, निम्न में से किस धातु का प्रयोग विद्युत उत्पन्न करने के लिए किया जाता है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी यूरेनियम का। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किन दो भौतिक राशियों की इकाइयाँ समान हैं? तो आपको बता दें कि बल, बल, भार और उत्प्रेक्षण ये तीनों के जो है मात्रक समान हैं। इस प्रकार इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ई उपर्युक्त में से कोई नहीं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से ऊष्मा का सर्वोत्तम सुचालक कौन है? इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी पारा। अगला प्रश्न है, ग्रीन हाउस गैसों के मुख्य घटक कौन कौन से हैं? तो ग्रीन हाउस के गैस के मुख्य घटक हैं carbon dioxide, nitrous oxide, methane, ozone, यानी उपर्युक्त में से एक से अधिक। अगला प्रश्न है, जल में वायु का बुलबुला किसकी भांति व्यवहार करता है? तो जल में जो है वायु का बुलबुला किसकी भांति व्यवहार करेगा? इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए अवतल लेंस की तरह। अगला प्रश्न है, भारत में पाया जाने वाला टाइटेनियम युक्त खनिज कौन सा है? इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी इमेन इल्मेनाइट। अगला प्रश्न है, निम्न कथनों पर विचार कीजिए। वर्ग वर्ग सात ए के तत्वों की इलेक्ट्रॉन बंधुता उच्च होती है, यह कथन सत्य है। सबसे अधिक इलेक्ट्रॉन बंधुता फ्लोरीन की होती है, यह गलत है। निष्क्रिय गैसों का गलनांक निम्न होता है, यह भी सत्य है, यानी इसका सही उत्तर हो जाएगा एक और तीन, यानी ऑप्शन डी। अगला प्रश्न है, आजकल सर्वाधिक प्रचलित एवं सुरक्षित शक्कर का विकल्प है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए एस्पार्टेम। अगला प्रश्न है, हरी पत्तेदार सब्जियां निम्नलिखित विटामिन में से किसका भरपूर स्रोत है? इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए विटामिन ए का। अगला प्रश्न है, नारियल के फलों का फैलाव होता है, इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए मेसा का मेसोकार्प द्वारा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन विषाणु जनित रोग नहीं है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, ऑप्शन डी क्षय रोग। क्षय रोग जो है वो बैक्टीरिया जनित रोग है, यह जो है फेफड़ों को प्रभावित करता है, इसलिए इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी। अगला प्रश्न है, सूची एक को सूची दो के साथ मिलान कीजिए। तो जब हम मिलान करेंगे तो नीला थोथा कॉपर सल्फेट, एप्सम लवण, यह हो जाएगा magnesium sulphate, baking soda, sodium bicarbonate और कास्टिक सोडा सोडियम हाइड्रोक्साइड। अगला प्रश्न है, पौधों द्वारा उत्पादित होने वाला अवशिष्ट पदार्थ निम्न में से कौन सा है? तो आपको बता दें, पौधे द्वारा उत्पादित अवशिष्ट पदार्थ हैं कार्बन डाइऑक्साइड, ऑक्सीजन और जलवाष्प, यानी ऑप्शन ई और उपर्युक्त में से एक से अधिक। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसका और अधिक विभाजन नहीं किया जा सकता है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा पदार्थ का मूल रूप जिसे आगे किसी भी सरल पदार्थ में विभाजित नहीं किया जा सकता है, क्या कहलाती है? वह तत्व कहलाती है। इस प्रकार इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस प्रक्रिया में गैस सीधे ही ठोस में परिवर्तित हो जाती है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, निक्षेपण प्रक्रिया के द्वारा। अगला प्रश्न है, वृद्धि हार्मोन किस ग्रंथि से स्रावित होता है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, पिट्यूटरी ग्रंथि से। अगला प्रश्न है, निम्न में से कांच किसमें घुलनशील होता है? कांच किसमें घुलनशील होता है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, हाइड्रोफ्लोरिक अम्ल में। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा सही सुमेलित है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा उत्पादक जो हैं वो पेड़ पौधे शैवाल होते हैं, यह कथन सत्य है। अपघटक जो होते हैं बैक्टीरिया होते हैं, यह भी कथन कथन सत्य है। प्राथमिक उपभोक्ता हिरण है, यह भी कथन सत्य है। और द्वितीय उपभोक्ता तेंदुआ है, यह भी कथन सत्य है। इस प्रकार इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ई, उपर्युक्त में से एक से अधिक। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन पौधे में श्वसन क्रिया को प्रभावित नहीं करता है? इसका सही उत्तर हो जाएगा पौधे में श्वसन को प्रभावित करने वाले कारक हैं जल, प्रकाश, तापमान, वायुमंडल में ऑक्सीजन की मात्रा, कार्बन डाइऑक्साइड इत्यादि। इस प्रकार इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ई। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस विकिरण का प्रयोग मांसपेशियों के दर्द के उपचार में किया जाता है? इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, इंफ्रारेड। अगला प्रश्न है, फिलोक्विनोन निम्न में से किस विटामिन का रासायनिक नाम है? फिलोक्विनोन जो है निम्न में से किस विटामिन का रासायनिक नाम है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, विटामिन के का। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी एक वातावरण प्रदूषक प्रदूषक मानी जाती है? इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, सल्फर डाइऑक्साइड को। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से इंद्रधनुषी क्रांति का संबंध किससे है? इंद्रधनुषी क्रांति का संबंध किससे है? तो आपको बता दें कि इंद्रधनुषी क्रांति के अंतर्गत श्वेत क्रांति, नीली क्रांति, पीली क्रांति, हरित क्रांति इत्यादि शामिल होते हैं। इस प्रकार इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ई। अगला प्रश्न है, जनगणना 2011 के अनुसार सर्वाधिक साक्षरता वाला केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, लक्षद्वीप। अगला प्रश्न है, गोलकुंडा तथा पन्ना भारत के प्रसिद्ध हीरो के खान हैं, ये निम्न में से किस क्रम की चट्टानों से संबंधित हैं? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, विंध्यन क्रम की चट्टानों से। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा यसे दर्रा लद्दाख में अवस्थित नहीं है? तो यदि हम लद्दाख की बात करें तो काराकोरम, जोजिला और चा, चांगला ये तीनों जो है लद्दाख में है, जबकि बनिहाल दर्रा जो है यह जम्मू कश्मीर में है। तो इसलिए इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म गलत है? तो उत्तरी सह्याद्री का सर्वोच्च शिखर कलसुबाई है, यह कथन सत्य है। दक्षिणी सह्याद्री का सर्वोच्च शिखर कुद्रेमुख है, यह भी कथन सत्य है। पूर्वी घाट की सर्वोत्तम चोटी विशाखापट्टनम है। पूर्वोत्तर घाट की सर्वोत्तम चोटी विशाखापट्टनम है, यह भी कथन सत्य है। उत्तरी सह्याद्री तथा दक्षिणी सह्याद्री को विभाजित करती है सोलह उत्तरी अक्षांश रेखा, यानी यह भी सत्य है। इस प्रकार इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ई, उपर्युक्त में से एक से अधिक। अगला प्रश्न है, हॉटस्पॉट की अवधारणा के प्रतिपादक कौन थे? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, नॉर्मन मायर्स। अगला प्रश्न है, सूची एक एवं सूची दो का सही मिलान करें। तो भारतीय प्राणी विज्ञान सर्वेक्षण केंद्र जो है यह कहाँ स्थित है? कलकत्ता में। भारतीय वन प्रबंधन संस्थान जो है यह भोपाल में स्थित है। भारतीय वन सर्वेक्षण संस्थान जो है यह देहरादून में अवस्थित है और पारिस्थितिकी विज्ञान केंद्र बंगलुरु में है। इस प्रकार इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी दो तीन चार एक। अगला प्रश्न है, निम्न में से कहाँ मैंग्रोव वन, सदापर्णी वन तथा पर्णपाती वनों का संयोजन मिलता है? इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी अंडमान और निकोबार में। अगला प्रश्न है, निम्न में से किस देश की सीमा लाल सागर के साथ नहीं लगती है? तो लाल सागर के साथ जिबूती, इरिट्रिया, सऊदी अरब, सूडान, मिस्र इत्यादि देशों की सीमा लाल सागर से लगती है, जबकि इथियोपिया की सीमा लाल सागर से नहीं लगती है। इसलिए इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी। अगला प्रश्न है, कोपेन के जलवायु वर्गीकरण के अनुसार गंगा का मैदान भारत के किस जलवायु प्रदेश में प्रदेश के अंतर्गत आता है? इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, सी डब्ल्यू जी जलवायु के अंतर्गत। अगला प्रश्न है, रुद्रप्रयाग किन नदियों के संगम पर अवस्थित है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए मंदाकिनी और अलकनंदा के संगम पे। अगला प्रश्न है, पोंग बांध परियोजना निम्न में से किस नदी पर बनाया गया है? तो पोंग बांध परियोजना जो है यह हिमाचल प्रदेश में ब्यास नदी पर बनाया गया है, इसलिए इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है, सूरजमुखी के उत्पादन में बिहार का देश में स्थान कौन सा है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी उपर्युक्त ऊपर से तीसरा यानी थर्ड नंबर पे बिहार का स्थान है सूरजमुखी के उत्पादन में। अगला प्रश्न है, सबसे अधिक विश्व में हीरे का संचित भंडार निम्न में से किस देश में है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी रूस में। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सी जलधारा हिंद महासागरीय जलधारा है? तो मोजाम्बिक एवं अगुलहास की जलधारा हिंद महासागरीय धारा है एवं एल नीनो एवं सुसीमा जलधाराएं प्रशांत महासागर की जलधाराएं हैं, इसलिए इसका सही उत्तर हो जाएगा मोजाम्बिक की जलधारा एवं अगुलहास की जलधारा, इसलिए इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन ई उपर्युक्त में से एक से अधिक। अगला प्रश्न है, विश्व की सबसे ऊंची नौकायन झील टिटिकाका निम्न में से किस पठार पर अवस्थित है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए बोलीविया की पठार पे। अगला प्रश्न है, परमार परमार डॉल्फिन के अभ्यारण्य बिहार के किस जिले में है? परमार डॉल्फिन अभ्यारण्य जो है बिहार के किस जिले में स्थित है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए अररिया जिला में। अगला प्रश्न है, ऊपरी विंध्यन समूह की चट्टानें बिहार के किस क्षेत्र में पाई जाती है? इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी कैमूर एवं रोहतास में। अगला प्रश्न है, बॉक्साइट बिहार के किस क्षेत्र में पाया जाता है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी रोहतास में। बॉक्साइट का भंडार बिहार के रोहतास जिले के बंजारी में स्थित है, याद रखिएगा बंजारी में। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस मध्य मध्य की जनगणना में भारत की जनसंख्या वृद्धि ऋणात्मक रही है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए 1911 से 21 के बीच में। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा देश तांबा उत्पादन में अग्रणी है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी पेरू। अगला प्रश्न है, वर्तमान में राष्ट्रीय आय की गणना हेतु आधार वर्ष क्या है? इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी 2011-12। अगला प्रश्न है, इंदिरा गांधी आवास योजना की शुरुआत किस पंचवर्षीय योजना में की गई थी? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी पांचवी पंचवर्षीय योजना में। यदि पांचवी पंचवर्षीय योजना की कार्यकाल की बात करें तो वह पचासी से नब्बे के बीच था। अगला प्रश्न है, चतुर्थ पंचवर्षीय योजना किस मॉडल पर आधारित था? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी गाडगिल के मॉडल पे। अगला प्रश्न है, निम्न में से कि निम्न में से सही का चयन कीजिए। तो आपको बता दें कि एल के झा समिति का प्रत्यक्ष कर से संबंध है, रेखा समिति का संबंध अप्रत्यक्ष कर से है, केलकर समिति का संबंध करों में वृद्धि से है और सुखमय चक्रवर्ती समिति का संबंध मौद्रिक प्रणाली पर पुनर्विचार से है। इस प्रकार इसका सही उत्तर हो जाएगा ऊपर में से एक से अधिक। अगला प्रश्न है, गरीबी के दुष्चक्र के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा option B professor Ragnar Nurkse ने। अगला प्रश्न है, नाबार्ड के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? तो आपको पता होना चाहिए कि नाबार्ड कृषि एवं ग्रामीण विकास के क्षेत्र में वित्त उपलब्ध कराने वाली सर्वोच्च संस्था है। इसकी स्थापना शिवरामन समिति के अनुशंसा पर 12 जुलाई उन्नीस सौ बेरासी को किया गया था। उन 2019 में भारत सरकार नाबार्ड में लगी आरबीआई की शेष पूंजी खरीद लिया, जिसे इस पर सरकार का पूर्ण स्वामित्व हो गया था। तो इस प्रकार इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ई उपर्युक्त में से एक से अधिक। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस वित्तीय वर्ष में पहली बार बिहार आर्थिक सर्वेक्षण प्रकाशित किया गया था? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी वर्ष 2006-7 के अंतर्गत। अगला प्रश्न है, खाद्यान्नों के प्रबंधन का निम्न में से कौन सा एक उद्देश्य नहीं है? तो आपको बता दें, खाद्यान्नों का समाज के कमजोर वर्गों तक वितरण यह इसका उद्देश्य है। खाद्यान्नों की खरीद यानी किसानों से उचित मूल्य पर इसका इसको खरीदना यह भी इसका उद्देश्य है। खाद्यान्नों को बफर स्टॉक का रख रखाव यानी खाद्यान्नों के बफर स्टॉक में रख रखाव खाद्य सुरक्षा आदि से संबंधित है। इस प्रकार एक दो ए बी और सी होगा, यानी ऑप्शन डी जो है इसका गलत है।
अगला प्रश्न है, बिहार का कौन सा जिला चावल उत्पादन में अग्रणी स्थान रखता है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए रोहतास जिला। अगला प्रश्न है, गंगा नदी निम्नलिखित में से बिहार के किस जिले में सबसे लंबा फैलाव है गंगा नदी की? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी पटना में। पटना में गंगा नदी की विस्तार सबसे ज़्यादा है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से बिहार के किस जिले की जनसंख्या वृद्धि सबसे अधिक है? तो सबसे अधिक जनसंख्या वृद्धि किसकी है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी मधेपुरा की। अगला प्रश्न है, अनुपम झील बिहार के किस जिले में स्थित है? इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए कैमूर जिला में। अनुपम झील कैमूर जिला में अवस्थित है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से बिहार के कुल पंचायतों की संख्या क्या है? बिहार में कुल पंचायतों की संख्या क्या है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी चौरासी सौ छः पंचायत। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से बिहार के किस प्रमंडल में जिलों की संख्या सबसे कम है? तो आपको बता दें कि बिहार में कुल नौ प्रमंडल हैं, जिसमें सबसे कम जिले भागलपुर में हैं, क्योंकि इस प्रमंडल में मात्र दो जिले हैं, जबकि सबसे अधिक छः छः जिला वाले हैं मुंगेर, पटना और तिरहुत प्रमंडल। इस प्रकार इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी भागलपुर। यहाँ सिर्फ दो जिले हैं। अगला प्रश्न है, बिहार राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकरण में मुख्यमंत्री के अलावा कितने सदस्य शामिल होते हैं? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी आठ सदस्य। बिहार राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकरण का गठन वर्ष 2007 में हुआ था। इसका अध्यक्ष मुख्यमंत्री होता है। इसमें कुल नौ सदस्य होते हैं, तो इसलिए इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी आठ सदस्य। आठ सदस्य होते हैं और एक एक इसका अध्यक्ष जो कि खुद मुख्यमंत्री होते हैं। अगला प्रश्न है, बिहार विधान परिषद की स्थापना निम्नलिखित में से किस वर्ष की गई थी? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा वर्ष उन्नीस सौ बारह ईस्वी में। अगला प्रश्न है, बिहार में प्रकाशित होने वाले समाचार पत्र सर्च लाइट के संपादक निम्न में से कौन थे? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा सर्च लाइट के संपादक जो थे मुरली मनोहर प्रसाद थे। प्रश्न है, निम्नलिखित में से किंग्सफोर्ड की हत्या का प्रयास मुजफ्फरपुर में कब किया गया था? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा तीस अप्रैल 1908 को बिहार के मुजफ्फरपुर में किंग्सफोर्ड पर बम फेंक कर मारने का प्रयास किया गया, परंतु किंग्सफोर्ड बच गया। इस घटना को क्रांतिकारी खुदीराम बोस और प्रफुल्ल चाकी ने अंजाम दिया था, तो इसलिए इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी वर्ष 1908 में। अगला प्रश्न है, बिहार प्रांतीय किसान सभा के संरक्षक निम्नलिखित में से किसे माना जाता है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी स्वामी सहजानंद सरस्वती को। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस वर्ष बिहार भारत का स्वतंत्र प्रदेश बना था? तो बिहार जो है भारत का स्वतंत्र प्रदेश वर्ष 1936 में बना था, जब उड़ीसा इससे अलग हो गई थी। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी वर्ष 1936 में। अगला प्रश्न है, बंगाल किराएदारी अधिनियम को बिहार द्वारा कब स्वीकार किया गया? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा वर्ष अठारह सौ पचासी ईस्वी में। अगला प्रश्न है, लड़कियों और महिलाओं के लिए माहवारी स्वच्छता पर रोड मैप तैयार करने वाला बिहार देश का कौन सा राज्य है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी पहला राज्य।
अगला प्रश्न है, हाल ही में बिहार के किस जिले में राज्य का पहला क्लाइमेट चेंज लर्निंग लैब खोला गया है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी पटना जिला में। अगला प्रश्न है, हाल ही में बिहार के सारण जिले की किस महिला ने दुनिया की सबसे ऊंची सड़क उमलिंगला पर साइकिल से सफर कर तय करने वाली दुनिया की पहली महिला साइकिलिस्ट बन गई है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी सविता महतो। अगला प्रश्न है, वर्तमान में भारत के महान न्यायवादी निम्न में से कौन है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी आर वेंकट रमणी। अगला प्रश्न है, वर्तमान में फिक्की के अध्यक्ष कौन है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी शुभ्रकांत पांडा। शुभ्रकांत पांडा जो है वह फिक्की के अध्यक्ष हैं। अगला प्रश्न है, विश्व आर्थिक मंच द्वारा जारी ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट 2022 में भारत का स्थान क्या है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी एक सौ पैंतीसवां। इसके बारे में आपको बता दें कि विश्व आर्थिक मंच द्वारा जारी ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट 2022 में 146 देशों में भारत का स्थान 135वां है। इस रिपोर्ट में पहला स्थान आइसलैंड को है प्राप्त हुआ है। इस प्रकार इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी एक सौ पैंतीसवां। अगला प्रश्न है, वर्ष 2021-22 में बिहार का सकल राजकोषीय घाटा सकल राज्य घरेलू उत्पाद का कितना प्रतिशत था? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए तीन प्रतिशत। बिहार को कितने कृषि जलवायु क्षेत्रों में विभाजित किया गया है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी तीन क्षेत्रों में। अगला प्रश्न है, बिहार आर्थिक सर्वेक्षण 2021-22 के अनुसार 2019-20 में बिहार में शुद्ध बुआई क्षेत्र कितना था? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए पचास दशमलव सतहत्तर लाख हेक्टेयर। अगला प्रश्न है, बिहार आर्थिक सर्वेक्षण 2021-22 के अनुसार बिहार में फसल सघनता सर्वाधिक किस जिले में थी? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी शिवहर जिला में। अगला प्रश्न है, प्रचलित मूल्यों पर वर्ष दो हज़ार ग्यारह इक्कीस बाईस में सकल मूल्य संवर्धन में सेवा क्षेत्र का हिस्सा कितना था? इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी तिरपन प्रतिशत। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन संघीय बजट 2022-23 की चार प्राथमिकताओं में से शामिल है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा पीएम गति शक्ति, समावेशी विकास, उत्पादकता संवर्धन और निवेश, उदीयमान अवसर, ऊर्जा संक्रांति और जलवायु पूरक कार्य, यह भी इसमें शामिल है। निवेश का वित्तीय पोषण, यानी उपर्युक्त में से एक दो तीन चार सभी। अगला प्रश्न है, संघीय बजट 2022-23 में आत्मनिर्भर भारत रोजगार योजना के लिए कितनी राशि आवंटित की गई है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी चौंसठ सौ करोड़ रुपए। अगला प्रश्न है, भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2021 के अनुसार बिहार में वनावरण वृक्षावरण में क्रमशः वृद्धि हुई है, तो वह कितने का वृद्धि हुआ है? इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी पचहत्तर वर्ग किलोमीटर तथा तीन सौ अड़तीस वर्ग किलोमीटर, यानी ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है, भा-, भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2021 के अनुसार देश, देश में कुल वनों का कुल कार्बन स्टॉक होने का अनुमान कितना है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी सात हज़ार दो सौ चार मिलियन टन। अगला प्रश्न है, भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2021 के अनुसार देश के कार्बन स्टॉक में वार्षिक वृद्धि कितना का हुआ है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, ऑप्शन ए उनतालीस दशमलव सात मिलियन टन। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा बिहार के भूगर्भीय इतिहास में सबसे नवीनतम है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी बिहार का मैदान। अगला प्रश्न है, बिहार में बरौनी रिफाइनरी किसके सहयोग से बनाया गया था? तो आपको बता दें कि बरौनी रिफाइनरी की स्थापना वर्ष उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी में रूस के सहयोग से किया गया था, जो उस समय सोवियत रूस के नाम से जाना जाता था। अगला प्रश्न है, बिहार का प्रसिद्ध पशु मेला कार्तिक पूर्णिमा में आयोजित होता है, तो वह कहाँ होता है? इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी सोनपुर में। अगला प्रश्न है, दक्षिण बिहार में प्रचलित परंपरागत जल संरक्षण सिंचाई पद्धति क्या कहलाती है? तो आपको बता दें कि बिहार के दक्षिणी भागों में आहर तथा पाइन के माध्यम से सिंचाई की जाती है। पानी के प्रवाह को रोकने हेतु तीन ओर से बनाई गई संरचना आहर कहलाती है। इस प्रकार इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए आहर और पाइन। तो प्रश्न संख्या 141 से 150 तक गणित का दिया गया है, जिसका सॉल्यूशन मैं आपको पीडीएफ फॉर्मेट में टेलीग्राम ग्रुप में प्रोवाइड करा दूंगा, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है, तो आप उसे जरूर ज्वाइन कर लें। दोस्तों यदि वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि मुझे भी मोटिवेशन मिलता रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।